हेलो फ्रेंड्स, आप सब लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। मुझे बहुत खुशी है कि आप इस वीडियो को देख रहे हैं। मैं हूं Dr. Arpana और मैं शेयर करती हूं आप लोगों के साथ कुछ health tips. साथ ही हम बात करते हैं कुछ बीमारियों के बारे में, कैसे उनके सिम्टम्स के साथ डील किया जाए और homeopathy कैसे आपको मदद कर सकती है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे dysentery के बारे में। तो इससे पहले कि मैं ये टॉपिक शुरू करूं, आप लोगों से कहना चाहूँगी, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो पब्लिश करती हूँ या जब भी मैं live Q&A session में हूँ तो आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुँच सके और आप लोग भी मुझे ज्वाइन कर सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का टॉपिक dysentery. तो dysentery या जिसको आमाशय भी कहते हैं या मोशंस में आमी आना, तो ये अलग-अलग नाम से इसको कहा जाता है। dysentery का मतलब है कि आपको लूज मोशंस, दस्त जैसे मोशंस और साथ में म्यूकस यानी कि जली जैसा कुछ सब्सटेंस निकलना और साथ में ब्लड भी जाना। तो ये क्यों होता है? dysentery होता है अगर आपका जो कोलन है, इंटेस्टीन है, स्पेशली कोलन, वहाँ पे अगर इन्फ्लेमेशन हो जाए और इन्फ्लेमेशन के कारण से जो इंटेस्टीन के सेल्स हैं, स्क्रेपिंग्स हैं, तो वो म्यूकस के फॉर्म में मोशंस के साथ आते हैं और साथ में खून वगैरह भी जा सकता है। तो ये dysentery के सिम्टम्स हैं। अभी dysentery हो सकता है कि कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन के वजह से हो, वायरल इन्फेक्शन के वजह से हो, तो किसी तरह का भी जब इन्फेक्शन हो बॉडी में तो तब आपको dysentery के सिम्टम्स हो सकते हैं। गैस्ट्रोएंटेराइटिस के वजह से भी ऐसा आपको हो सकता है। तो dysentery जब होगा तो ये जो मैंने म्यूकस बताया, म्यूकस जाता है, आ, मतलब जेली लाइक कुछ आ, आपके मोशंस के साथ ये जाता है, तो ये इसकी जो क्वांटिटी है ये अलग हो सकती है, हो सकता है थोड़ा जाए, ज़्यादा जाए, इसका कलर हो सकता है ट्रांसपेरेंट हो, कभी हो सकता है थोड़ा रेडिश हो, और हो सकता है ग्रीनिश कलर का हो, येलोइश ग्रीनिश हो, ऐसे अलग-अलग तरह से जो सिम्टम्स हैं वो होते हैं। साथ में पेट में दर्द, पेट में एकदम क्रैम्प जैसा पड़ना, पेट में ऐंठन जैसा महसूस होना और कुछ भी खाते पीते ही एकदम से आपको मोशंस के लिए जाने की अर्जेंसी होना, तो ये सब अलग-अलग सिम्टम्स, अलग-अलग प्रेजेंटेशन है dysentery के। कई बारी फूड पॉइजनिंग के बाद भी ऐसे सिम्टम्स हो सकते हैं। तो अगर dysentery है तो इसमें homeopathy में कुछ मेडिसिन्स हैं जो काफ़ी हेल्पफुल है, जो आपको मदद कर सकती है। तो अ, सबसे पहली मेडिसिन है हमारी कॉल्चिकम। तो कॉल्चिकम में क्या होता है कि dysentery में आपको जैसे मोशंस के साथ आपको म्यूकस जा रहा है, पेट में बहुत दर्द हो रहा है और पर्टिकुलर सिम्टम की जो पेट आपका दर्द है उसको जब आप आ, सामने बेंड आप करते हैं तब आपको रिलीफ मिलता है। यानी पेट में दर्द है और अगर आप ऐसे करके बिल्कुल ऐसे आप झुकेंगे तो तब बेंडिंग से आपके पेट दर्द में आराम मिले। तो अगर पिकुलियर सा ऐसा सिम्टम हो तो उस केस में कॉल्चिकम बहुत हेल्पफुल मेडिसिन है dysentery में। फिर अगर dysentery आपका बहुत ज़्यादा आपको हो रहा हो, बहुत प्रोफ्यूज़ हो, बहुत ज़्यादा स्मेली हो और साथ में पेनलेस, यानी कि आपको किसी तरह का पेन ना महसूस हो और बार-बार आप मोशंस के लिए जाए, बार-बार आपको मोशंस आए और एकदम पेनलेस, प्रोफ्यूज़ और पंजेंट ऐसा हो, तो पोडोफाइलम एक बहुत अच्छी मेडिसिन है।
इसको आप ले सकते हैं dysentery के केस में। और भी मेडिसिन्स हैं जैसे कि एलोज। एलोज में क्या होगा कि आपको एक अर्जेंसी, यानी कुछ भी आपने खाया पिया तुरंत आपको लगेगा कि मोशंस के लिए जाना है, कुछ खाते पीते ही आपको तुरंत एक जो अर्जेंसी वाली फील है वो बहुत ज़्यादा लगेगी और बहुत ज़्यादा आपको पेनफुल मोशंस हो तो उसमें एलोज बहुत अच्छी मेडिसिन है। फिर मैंने जैसे बताया कि म्यूकस जो जाता है वो अलग-अलग कलर का हो सकता है, तो अगर थोड़ा सा येलोइश ग्रीनिश कलर का है तो अर्जेंटम नाइट्रिकम बहुत अच्छी दवाई है। अर्जेंटम नाइट्रिकम में भी कुछ भी आपने खाया या पिया तो तुरंत पेट में दर्द का महसूस होना और मोशंस के लिए जाना, ऐसे सिम्टम्स होते हैं। और गम्बोजिया, तो गम्बोजिया एक मेडिसिन है, इसमें क्या होगा कि जो ये म्यूकस है ये बहुत ज़्यादा डार्क ग्रीन कलर का होता है, तो अगर मोशंस आपको बहुत ज़्यादा डार्क ग्रीन कलर का हो रहा है और साथ में जिसको अलग-अलग नाम से हम बोलते हैं, आमाशय बोलते हैं या बोलते हैं आमी निकल रही है, तो ऐसे आपको सिम्टम्स हो तो गम्बोजिया बहुत हेल्पफुल मेडिसिन है। तो दोस्तों कई बार dysentery कोई इन्फ्लेमेशन आपके कोलन में, बॉवल्स में कुछ इन्फ्लेमेशन हो रहा हो, जैसे अल्सरेटिव कोलाइटिस, ऐसे कंडीशन में भी आपको हो सकता है। तो इसके लिए अगर dysentery एक्यूट है तो, तो आप मेडिसिन ले एकदम से ठीक हो जाएगा, पर अगर क्रॉनिक केस है, काफ़ी टाइम से आपको ऐसा हो रहा है, आमाशय आपको हो रहा है, आमी निकल रही है मोशंस के साथ, तो उसके लिए इन्वेस्टिगेशन करवाना ज़रूरी है कि कहीं आपको अल्सरेटिव कोलाइटिस या इन्फ्लेमेटरी बॉवल डिजीज़ इस तरह की कोई परेशानी है या नहीं है। अगर है तो उस हिसाब से उसको ट्रीट करना ज़रूरी है। तो दोस्तों आज मैंने आप लोगों के साथ dysentery के बारे में जो इन्फॉर्मेशन शेयर की, मुझे पूरी उम्मीद है आप लोगों ने इसको पसंद किया है। तो इसको जल्दी से लाइक कर दीजिए, इसको शेयर करिए अपने फ्रेंड्स, फैमिली, सब लोगों के साथ, ताकि सब इसका बेनिफिट उठा सके। और इस वीडियो को देखने के लिए, मेरे साथ जुड़ने के लिए आप सब लोगों का ढेर सारा धन्यवाद, thank you. और अगर आप लोग मेडिसिन्स के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर अपने सिम्टम्स के बारे में आप ज़रूर लिखकर बताएं, या आप मेरे साथ मेरे live Q and A session में भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और लाइव चैटिंग के थ्रू अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूँगी आप लोगों को मदद करने की। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए, मेरे साथ जुड़ने के लिए ढेर सारा धन्यवाद। अगर आपने चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को दबाना बिल्कुल ना भूलें और खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। आज के लिए बस इतना ही, thank you.